Hello friends, welcome to Abhi classes. मैं रंजीत कुमार आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज मैं क्लास टेंथ के लिए मैथ्स लेके आया हूँ, जो कि NCERT हिंदी माध्यम पे आधारित होगा। क्लियर? तो ये यहाँ पे हम लोग देखेंगे पहला चैप्टर जो है संख्या पद्धति, और ये मेरा पहला पार्ट्स होगा। तो यहाँ पे हम लोग class 9th का जो है अभी शुरू किए हैं, और ये जो 2019 और 20 के सेशन वाले विद्यार्थी है वो इनको ज्वाइन कर ले और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। क्लियर? एकदम बेसिक से सारी चीज़ को सीखेंगे और हर एक छोटे छोटे पार्ट्स को भी देखेंगे जो कि हमारे लिए इम्पोर्टेंट होंगे, उसको इग्नोर नहीं करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा बातें नहीं करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, पहला हम लोग यहाँ पे इंट्रोडक्शन देखेंगे, इसका जो परिचय है इस चैप्टर से, जो हमारा संख्या पद्धति से, जो कि आगे हमें मदद करेंगे किसी भी क्वेश्चन को बनाने में इस चैप्टर से। क्लियर? तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे देख सकते हैं संख्या के बारे में, क्योंकि संख्या पद्धति की बात की गई है तो इसमें संख्या की तो ज़रूर बात होगी क्वेश्चन में। तो यहाँ पे पहला देख सकते हैं कि ये संख्या में हम लोग प्राकृत प्रकृत संख्याएं पहले पढ़ेंगे, जिसको हम लोग नेचुरल नंबर बोलते हैं। फिर दूसरा हम लोग पढ़ेंगे पूर्ण संख्याएं, जो कि whole number कहते हैं। तीसरा हम लोग पूर्णांक पढ़ेंगे, जिनको इंटीजर कहा जाता है इंग्लिश में। उसके बाद परिमेय संख्या को देखेंगे, जैसे rational number, फिर अपरिमेय संख्या irrational number, और फिर हम लोग वास्तविक संख्या, जिसको Real Number कहेंगे। क्लियर? ये पार्ट्स जो बातें किए हैं हम लोग टेंथ में होती है, लेकिन इसके पहले सारे पार्ट्स जो है आपको यहाँ से यहाँ तक सारे आपको नाइन्थ में पढ़नी है, और इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। और डिटेल्स पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी जान रहे हैं कि बोर्ड जो एग्ज़ाम हो रही है वो ऑब्जेक्टिव पूछती है, तो कुछ भी पूछ सकता है। क्लियर? तो चलिए हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे, पूरे डिटेल्स पढ़ेंगे, थोड़ी सी एक छोटे छोटे बातें को भी इग्नोर नहीं करेंगे, क्योंकि सारे तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं। यहाँ पे पहला देखते हैं, कहता है प्रकृत संख्या क्या है। देखिए प्रकृत संख्या क्या है, गिनती वाली संख्या जो होता है प्रकृत संख्या कहलाती है। गिनती वाली संख्या क्या होती है, जैसे हम लोग गिनती कहाँ से स्टार्ट करते हैं, वन से स्टार्ट करते हैं, तो one two three four five ये सब सारे चीज़ क्या है, वन से लेके अनंत तक चले जाइए, इसको हम लोग कहते हैं गिनती वाली संख्या। और इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, प्रकृत संख्या कहते हैं। और प्रकृत संख्याओं को जो है ना एन के द्वारा क्या करते हैं, सूचित करते हैं, मतलब उसको दर्शाते हैं कि अगर ये प्रकृत संख्या तो उसको हम लोग एन से क्या करेंगे, उसको सूचित करेंगे, दर्शाएंगे। क्लियर? अब अगला बात आते हैं, अगला पॉइंट्स जो हमारा है whole number. क्लियर? एक्चुअल में whole number होता है क्या, जिसको हम लोग पूर्णांक पूर्ण संख्या कहते हैं। तो पूर्ण संख्या जो होता है ना, अगर प्रकृत संख्या के समूह में यदि आप शून्य को शामिल कर लें, यानी कि मिला दिया जाए, तो हमें एक पूर्ण संख्या का समूह प्राप्त होगा। मतलब जैसे हमारे पास प्राकृतिक संख्या आपको पता था one two three four five इस तरह होता था। अगर इसमें एक शून्य को शामिल कर लिया जाए तो ये एक हमारा क्या होगा, पूर्ण संख्या बन जाएगी। और पूर्ण संख्या जो होती है उसको हम लोग डब्लू के द्वारा डिनोट करते हैं और या तो बोल सकते हैं इसको सूचित किया जाता है। और जैसे हम हम दिखाएं आपको zero one two three four five, ये सारे क्या है आपका पूर्ण संख्या है। आई मीन्स प्राकृतिक संख्या में अगर आप शून्य को शामिल कर ले तो वो संख्याएं क्या बन जाएगी, पूर्ण संख्याएं बन जाएगी। क्लियर। अब आगे हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो हो जो होता है हम लोग का पूर्णांक को देखेंगे। क्लियर, जिसको हम लोग इंटीजर कहते हैं। तो पूर्णांक संख्याएं होती क्या है, सिंपल सा। अब देखिए पूर्ण संख्याओं के समूह में यदि प्राकृतिक संख्याओं के ऋणात्मक अंक मिला दिया जाए तो हमें एक पूर्णांक का समूह प्राप्त होता है। मतलब कि हमारे पास जो पूर्ण संख्या थी zero one two three four five, ये सब सारे हमारा क्या है, हमारे पास ये पूर्ण संख्या कहते हैं। अब इसमें जैसे कि आपके पास प्राकृतिक संख्या क्या होता है, जैसे कि वन टू थ्री फोर, ये सब क्या है हमारा प्राकृतिक संख्या है। इसमें ऋणात्मक मतलब इसको माइनस कर दीजिए, अगर ये ऋणात्मक प्राकृतिक संख्या को पूर्ण संख्या में अगर शामिल कर लिया जाए तो हमें क्या मिलेगी, पूर्णांक संख्या मिलेगी। क्लियर। अब देखिए पूर्णांक संख्या में आप तीन चीज देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं, एक ये धनात्मक देख रहे हैं, दूसरा एक ऋणात्मक देख रहे हैं, एक शून्य देख रहे हैं। मतलब कि एक हमारे पास जो पूर्ण संख्या पूर्णांक संख्या होंगे, एक धनात्मक पूर्णांक संख्या होंगे, दूसरे ऋणात्मक पूर्णांक संख्या होंगे और तीसरे हमारा शून्य होंगे। क्लियर। अब इन तीनों चीज को हम लोग थोड़ा डेफिनेशन से समझते हैं। अगर हम लोग यहाँ पे इसकी परिभाषा देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि धनात्मक पूर्णांक संख्या अगर देखा जाए, जो शून्य से बड़ी पूर्णांकों के धनात्मक पूर्णांक कहलाते हैं, जो शून्य से बड़ी हो गई, जैसे शून्य से बड़ी क्या हो सकती है, वन टू थ्री फोर, ये सब सारे को हम लोग कहते हैं धनात्मक पूर्णांक संख्या। अगर आपको ऋणात्मक भी बात की जाए तो शून्य से जो छोटी पूर्णांक होगा उसको ऋणात्मक पूर्णांक कहते हैं। शून्य से छोटी क्या होगा, minus one minus two minus three, इस तरह करके आप क्या कर सकते हैं, बढ़ सकते हैं। तो ये हमारा क्या होगा, ऋणात्मक पूर्णांक संख्या कहते हैं। क्लियर। धनात्मक पूर्णांक समझ गए जो जीरो से बड़े हो, और ऋणात्मक जो जीरो से छोट मतलब कि छोटी हो। क्लियर। अब एक इसमें और आ गया हमारा शून्य, शून्य आ गया, जो शून्य एक भी पूर्णांक भी है। तो आप बोल सकते हैं अगर शून्य की बात किया जाए, शून्य ना तो धनात्मक पूर्णांक है और ना ही ऋणात्मक पूर्णांक है। क्लियर। शून्य को आप ना तो धनात्मक बोल सकते हैं ना ही ऋणात्मक बोल सकते हैं। क्लियर। तो ये था आपकी शून्य की बात।
अब आते हैं हम लोग जो नेक्स्ट हम लोग लिखे थे उसमें पढ़ेंगे परिमेय संख्या। अगर परिमेय संख्या के बारे में बात करें जिसको हम rational number कहते हैं, कहते हैं जो संख्या पी बटे क्यू के रूप में लिखी जा सके जहां पी और क्यू एक पूर्णांक हो, पूर्णांक के बात अभी हम बात किए, तथा Q not equal to zero, तो परिमेय संख्या कहलाती है। जैसे एक बटे दो, पाँच बटे चार, जीरो बटे दो, बाईस बटे सात, ये सब हमारा क्या है, एक बोल सकते हैं परिमेय संख्या। तो ये हमारा यहाँ पे जो परिभाषा है, परिभाषा के अनुसार से आप देखें तो कहा, कह रहा है कि पी बटे क्यू के रूप में लिखना है, क्लियर। और ये जो क्यू है जो ना जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, क्यू के बराबर नहीं होना चाहिए, मतलब कि नीचे जो होता है हमारा हर वो जीरो नहीं होना चाहिए, ऊपर अगर जीरो हो सकता है तो वो परिमेय संख्या है। मतलब कि आप बोल सकते हैं जीरो एक परिमेय संख्या है, लेकिन एक बटे अगर जीरो की बात किया जाए तो ये परिमेय संख्या नहीं है, क्लियर। अब चलिए हम लोग थोड़ी सी इसमें और एक दो बातें सीख-, सीखते हैं जो कि यहाँ पे परिमेय से ही सीखने को मिलेंगे। देखिए अगर परिमेय संख्या की बात किया जाए ना, जितना भी पूर्णांक ये सारे क्या है परिमेय संख्या है। अगर पूर्णांक की बात किया जाए ना, हम हम लोग पूर्णांक पढ़ें, माइनस फोर ये अगर बोला, बोला जाए तो ये हमारा क्या परिमेय संख्या है, माइनस थ्री परिमेय संख्या, जीरो परिमेय संख्या, वन परिमेय संख्या, टू परिमेय संख्या। नीचे अपने मन से वन तो बैठा सकते हैं ना, आपको पता है, लेकिन जीरो नहीं होना चाहिए। अगर जीरो हो जाएगी तो वो परिमेय संख्या नहीं होगी, क्लियर। अब आगे हम लोग बात करते हैं अपरिमेय संख्या, ठीक है। तो अपरिमेय संख्या की बात करें तो बस जस्ट परिमेय का उल्टा है। अपरिमेय संख्या की अगर बात किया जाए तो इसमें लिख सकते हैं जो संख्या पी बटे क्यू के रूप में ना लिखी जा सके तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, अपरिमेय संख्या कहते हैं। अगर अपरिमेय संख्या की बात की जाए तो यहाँ पे देख सकते हैं रूट टू, रूट थ्री, मतलब रूट के अंदर जितनी भी संख्या है वो क्या है बोल सकते हैं अपरिमेय संख्या। लेकिन ध्यान देने की बात है, अगर रूट फोर अगर हम लोग लिखे तो क्या है, क्या रूट के अंदर रहेगा? नहीं, क्योंकि रूट फोर का जो होता है ना हमारा ये टू निकलता है, तो ये हमारा टू क्या है ना, ये परिमेय, परिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या नहीं है। रूट के अंदर होना चाहिए, जैसे रूट टू, रूट थ्री, ये सब क्या है रूट के अंदर है, ये हमारा क्या हो गया अपरिमेय संख्या हो गया। एक बात और ध्यान देना है कि पाई जो है हमारा अपरिमेय संख्या है, लेकिन अगर पाई का वैल्यू बाईस बटे सात लिया जाए तो ये परिमेय संख्या है। आपको पता है पाई का वैल्यू जो होता है बाईस बटे सात होता है। अगर पाई बोल रहे हैं तो ये अपरिमेय संख्या है, लेकिन बाईस बटे सात बोल रहे हैं पाई का वैल्यू, तो वो क्या है हमारा एक बाईस बटे सात हमारा एक परिमेय संख्या है। क्लियर, ये ध्यान में रखिएगा। यहाँ से क्वेश्चन एक क्वेश्चन जरूर पूछेगा। और इस बार जो एग्जाम हुआ था तो आप देख सकते हैं math में पूछा गया था कि पाई क्या है, परिमेय संख्या है या अपरिमेय संख्या। आपके पास चार ऑप्शन दिया था। क्लियर। अब आगे हम लोग बात करते हैं जो यहाँ पे वास्तविक संख्या है, वास्तविक संख्या क्या है। तो देखिए परिमेय तथा अपरिमेय संख्या के समूह को हम लोग क्या कहते हैं, वास्तविक संख्या कहते हैं।
जैसे कि आप देख सकते हैं एक बटे दो, रूट टू, ज़ीरो बटे दो, पाँच बटे छः और पाई एंड इस तरह करके और भी जगह आप देख सकते हैं, जो कि और भी कुछ इसमें लिख सकते हैं जो कि एक अपरिमेय संख्या है, सॉरी वास्तविक संख्या है। मतलब कि यहाँ पे देख सकते हैं परिमेय और अपरिमेय को मिला दीजिए तो दोनों मिलने के बाद क्या होता है, हमारा वास्तविक संख्या बनती है। तो ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं जीरो बटे टू एक परिमेय संख्या, फाइव बटे सिक्स एक परिमेय संख्या, रूट टू एक अपरिमेय संख्या, एक बटे दो परिमेय संख्या है, पाई मेरा अपरिमेय संख्या है। तो समझ में आ गया ना, परिमेय और अपरिमेय के जो समूह होते हैं उसको हम लोग वास्तविक संख्या कहते हैं। अब आगे हम लोग बात करते हैं यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, जो अभी हम लोग जितना चीज़ पढ़े ना उसमें से हमारा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बनता है, उसको जानना बहुत ज़रूरी है। इसको अगर जान लेते तो यहाँ से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो आपको आसान हो जाएगा उनका जवाब देने में। जैसे पहला क्वेश्चन आता है, प्रकृत संख्या पूर्ण संख्या हो सकती है लेकिन पूर्ण संख्या प्रकृत संख्या नहीं हो सकती है। देखिए यहाँ पे अगर हम लोग प्रकृत संख्या की बात करें, इसका क्या होता है वन टू थ्री फोर, ठीक है। अगर पूर्ण संख्या की बात करें तो zero one two three four, ठीक है। तो प्रकृत संख्या जो है ना पूर्ण संख्या हो सकती है लेकिन पूर्ण संख्या प्रकृत संख्या नहीं होगी। क्यों? एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच जितने भी है वो हमारा क्या है, एक प्रकृत संख्या है और ये प्रकृत संख्या पूर्ण संख्या में आती है। क्लियर? तो ये हमारा क्या होगा, प्रकृत संख्या पूर्ण संख्या हो सकती है। लेकिन अगर हम लोग पूर्ण संख्या की बात करें, जीरो एक हमारा पूर्ण संख्या है, लेकिन अगर हम इसकी प्रकृत संख्या के बारे में बात किया जाए तो ये एक प्रकृत संख्या नहीं हो सकती। क्यों नहीं होगी? क्योंकि क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं जीरो जो है ना हमारा एक पूर्ण संख्या है लेकिन प्रकृत संख्या में जीरो नहीं है। तो इसलिए क्या होगा, आप यहाँ पे एक कंक्लूजन निकालते हैं कि प्रकृत संख्या जो है पूर्ण संख्या हो सकती है लेकिन पूर्ण संख्या एक प्रकृत संख्या नहीं होगी, कभी नहीं होगी। क्लियर? पहला पॉइंट्स हम लोग यहाँ पे क्लियर हो गया। अगर दूसरी पॉइंट्स की बात किया जाए, पूर्ण संख्याएं पूर्णांक संख्या हो सकती है लेकिन पूर्णांक संख्या पूर्ण संख्या नहीं हो सकती है। अब इस बात पे हम लोग गौर करते हैं, पूर्ण संख्या मेरा हो गया zero one two three four, इस तरह क्या हो गया मेरा पूर्ण संख्या। अगर पूर्णांक संख्या की बात करें तो minus four, minus three, minus two, minus one, zero, one, two, ये सारे चीज़ क्या हो गया मेरा पूर्णांक हो गया। क्लियर? तो पूर्ण संख्या देख सकते हैं जीरो से लेके अनंत तक आप जा सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पे मिल जाएगा पूर्णांक संख्या में। लेकिन पूर्णांक संख्या अगर यहाँ पे ऋणात्मक ले लें तो ऋणात्मक पूर्ण, पूर्ण संख्या नहीं होती है, इसलिए ये क्या होगा, पूर्ण संख्या मेरा पूर्णांक हो सकती है लेकिन पूर्णांक हमारा पूर्ण संख्या नहीं होगी, क्योंकि देख सकते हैं ना पूर्णांक मेरा ऋणात्मक है जबकि पूर्ण संख्या ऋणात्मक नहीं है, तो हो सकती है नहीं हो सकती। तो यहाँ पे ये तो कैंसिल हो गया, यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया।
अब आगे तीसरा जो पॉइंट्स है, तीसरा पॉइंट्स कहता है पूर्णांक जो है संख्याएं क्या होता है, परिमेय संख्या हो सकती है, लेकिन परिमेय संख्या क्या होगा, पूर्णांक संख्या नहीं हो सकती। देखिए पूर्णांक संख्या जो हमारी होती है, जैसे कि अगर देखा जाए minus one, minus two, minus three, zero, one, two, three, ये सब क्या हो गया, मेरा पूर्णांक हो गया। अगर परिमेय संख्या की बात करें ना, ये जैसे भिन्न में हो गया जीरो, एक बटे दो, तीन बटे दो, पाँच बटे छः, ये सब है क्या हो गया, हमारा परिमेय संख्या हो गया। अगर आप यहाँ पे देखो पूर्णांक संख्या में जीरो शामिल है तो ये जीरो शामिल है, ये हो जाएगी क्लियर, ठीक है। वन भी हमारा इसमें शामिल हो जाएगा, ये भी एक परिमेय संख्या हो जाएगी। लेकिन अगर पूर्णांक संख्या की बात करें, एक बटे दो पूर्णांक संख्या होगी नहीं होगी, मतलब पूर्णांक संख्या परिमेय संख्या हो सकती है, लेकिन परिमेय संख्या पूर्णांक संख्या नहीं होगी। क्लियर। अब आते हैं हम लोग अगला पॉइंट्स, जो आगे पॉइंट्स है उनके बारे में बात करते हैं। फोर्थ नंबर यहाँ पे जो है, जो नेक्स्ट पॉइंट है, कहता है परिमेय संख्या वास्तविक संख्या हो सकती है, लेकिन वास्तविक संख्या परिमेय संख्या नहीं हो सकती है। क्यों? ठीक है, आपको पता है वास्तविक संख्या जो होता है परिमेय और अपरिमेय दोनों की सम्मिलित से बनता है, बनता है। अगर आप परिमेय की बात करें एक बटे दो, जीरो, थ्री बटे दो, इस तरह कुछ भी संख्या आ सकता है, और परिमेय रूट टू, रूट थ्री इस तरह आ सकती है। तो देखिए परिमेय वास्तविक हो सकता है क्योंकि परिमेय और अपरिमेय मिलकर वास्तविक बना है, लेकिन वास्तविक संख्या जो परिमेय संख्या क्यों नहीं हो सकती है? देखिए रूट टू मेरा एक वास्तविक संख्या है, लेकिन परिमेय संख्या रूट टू हो सकता है क्या? नहीं होगा, क्योंकि रूट टू एक मेरा अपरिमेय संख्या है। तो इसीलिए हमारा क्या होगा, परिमेय संख्या वास्तविक संख्या हो सकती है, लेकिन वास्तविक संख्या परिमेय संख्या नहीं हो सकती है। ये इसका रीजन है। सेम इसी का ऑपोजिट, अपरिमेय संख्या वास्तविक संख्या हो सकती है, लेकिन वास्तविक संख्या क्या क्या होगा, अपरिमेय संख्या नहीं हो सकती है। अब देखिए क्यों नहीं होगी। देखिए अपरिमेय संख्या वास्तविक संख्या हो सकती है, लेकिन वास्तविक संख्या अपरिमेय संख्या नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? अभी जस्ट हम आपको बताएं कि वास्तविक संख्या जो होती है ना, परिमेय और अपरिमेय के सम्मिलित से बनता है। क्लियर। अपरिमेय संख्या इसमें अगर आप एक परिमेय संख्या उठा लो तो वो तो क्या अपरिमेय संख्या होगी नहीं, तो इसी वजह से क्या होगा, अपरिमेय वास्तविक संख्या नहीं हो, वो अपरिमेय वास्तविक संख्या होगी, लेकिन वास्तविक संख्या अपरिमेय संख्या नहीं हो सकती, क्योंकि एक बट एक मेरा क्या है, परिमेय है और ये वास्तविक है, लेकिन ये अपरिमेय नहीं है। क्लियर।
देखिए इस पे आधारित कुछ क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो एग्जाम्पल आपके एक्सरसाइज 1.1 में कुछ एग्जाम्पल दिया था, वो हम एग्जाम्पल आपके पास लेके आए हैं। कहता है नीचे दिया गया कथन जो है सत्य है या असत्य, कारण के साथ अपना उत्तर दीजिए। अगर सत्य होगा तो क्यों सत्य है, और अगर असत्य है तो क्यों असत्य है, ये ये आपको इसके कारण भी देनी है, ठीक है। तो जो ऊपर बातें हम लोग बात किए, अगर उसको ध्यान से अगर आप सुने होंगे, अगर देखे होंगे, तो सारी बात आपको क्या होगा समझ में आ जाएगा, और उसका कारण भी आप लिख सकते हो। कैसे, देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रत्येक पूर्ण संख्या एक प्रकृत संख्या हो सकती है। हमारा जो पूर्ण संख्या है वो प्रकृत संख्या हो सकती है। तो आपको पता है पूर्ण संख्या क्या था, zero one two three four. अब अब देखिए अगर हम प्रकृत संख्या की बात करें वन टू थ्री फोर, तो प्रत्येक जो पूर्ण संख्या प्रकृत संख्या नहीं हो सकती। क्यों? अगर जीरो मेरा एक पूर्ण संख्या है तो जीरो मेरा प्रकृत संख्या होगी नहीं होगी, नहीं होगी, तो ये मेरा असत्य है, है ना। तो यहाँ पे क्या लिखा है, क्योंकि शून्य एक पूर्ण संख्या है, है ना, लेकिन प्रकृत संख्या नहीं है। कारण भी आपको समझ में आ गया, इसका असत्य हो गया, इसका आप समझ गए इसको। अब चलिए हम लोग आगे बात करते हैं दूसरा क्वेश्चन। बोलता प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या होता है। क्लियर? देखिए ये बात सत्य है, प्रत्येक पूर्णांक जो होता है ना एक परिमेय संख्या होता है। अगर परि पूर्णांक संख्या की बात करें zero minus one minus two one two, कुछ भी इसमें हो सकता है। और ये सारे चीज़ आपका क्या है, ये सारे चीज़ आपका आप ये परिमेय संख्या में भी शामिल कर सकते हैं। तो ये हमारे लिए सत्य है क्योंकि प्रत्येक पूर्णांक m को m बटे वन के रूप में लिख सकते हैं। मतलब कि अगर वन है तो वन बटे वन लिख सकते हैं, अगर टू है तो टू बटे वन लिख सकते हैं, थ्री है थ्री बटे वन लिख सकते हैं। और आपको पता है जो परिमेय संख्या होता है उसको p बटे क्यू के रूप में तो लिख ही सकते हैं, तो इसके रूप में लिख सक लिखा जा सकता है। इसलिए ये क्या है, एक परिमेय संख्या हो सकता है, यह मतलब ये हो सकता है क्या, ये होगा ही। क्लियर? अब आगे हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखा जाए थ्री नंबर कहता है कि प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्णांक होती है। प्रत्येक परिमेय संख्या अगर बता दे एक पूर्णांक होगा, ये हम लोग को बताना है कि ये सत्य है या असत्य। तो अगर आप प्रत्येक परिमेय संख्या अगर देखा जाए तो परिमेय संख्या एक बटे दो माइनस थ्री बटे टू फोर एक बटे फाइव ये हो गया। लेकिन पूर्ण संख्या अगर देखा जाए तो ये क्या होगा, minus one minus two zero one two, इस तरह होगा ना एक पूर्ण संख्या, पूर्णांक संख्या। तो आप देख सकते हैं ये अगर एक बटे दो उठा लें तो ये परिमेय संख्या, ये परिमेय संख्या तो है एक बटे दो, लेकिन पूर्ण संख्या ये परिमेय संख्या इसमें से है क्या, ये पूर्ण संख्या होगा, पूर्णांक नहीं होगा। क्लियर? क्योंकि भिन्न में पूर्णांक नहीं होती है। क्लियर?
अब तो ये अब समझ में आएगा कि ये क्या होगा, मेरा असत्य होगा। क्यों असत्य होगा? क्योंकि जैसे कि हम यहाँ पे एग्जाम्पल लिखे थ्री बटे फाइव क्या है, एक क्या है, पूर्णांक नहीं है, जबकि थ्री बटे फाइव एक हमारा क्या है, परिमेय संख्या है। क्लियर? यहाँ पे हम लोग एक जो एग्जाम्पल थे उनको हम लोग बात किए। अब दूसरा एग्जाम्पल यहाँ पे बात करते हैं। कहता है कि एक और दो के बीच पांच परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। एक और दो के बीच अगर आपको पांच परिमेय संख्या ज्ञात करनी है तो कैसे ज्ञात कर सकते हैं? सिंपल सा है, देखिए एक और दो के बीच अगर हमको पांच परिमेय संख्या निकालना है तो जितना संख्या बोलेगे ना उसमें एक जोड़ दिया करे। पाँच बोला तो एक जोड़ दो तो कितना हो गया, छः हो गया। जब छः हो गया तो आपके पास एक और दो दिया है ना, इसके अंश को छः और हर को छः से गुणा कीजिए, और इसको भी दो वाला में भी अंश को छः से हर को छः से, ये जो हम लोग को प्राप्त हुआ जो वही चीज़ लेकर अर्थात छः को हर से लेकर एक और दो के परिमेय संख्या के रूप में लिख सकते हैं। क्लियर? अगर एक गुना छः करोगे तो छः बटे छः होगा और दो गुना छः करोगे तो बारह बटे छः होगा। इसके बीच में आपको कितने नंबर मिल जाएगा, आपके पास जितने नंबर बोला गया तो उतना मिल जाएगा। कितना बोला था हम लोग को, पाँच, तो पाँच आ जाएगा। जैसे कि इसके बीच में आ जाएगा, अगर देखा जाए छः और बारह और उसके सॉरी छः और छः के बीच और बारह और छः के बीच अगर देखा जाए तो इसके बीच में आएगा सात बट्टे छः, आठ बटे छः, नौ बटे छः, दस बटे छः, ग्यारह बटे छः। तो आप देख सकते हैं ना, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे हमारे पास पाँच परिमेय संख्या हो गया। तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, इसको फाइंड कर सकते हैं। क्लियर? तो आप देख सकते हैं हमें यहाँ पे आपको निकाल के भी दिखाया है। तो ये था हमारा कुछ। तो किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के बीच छः बीच अपरिमित रूप से अनेक परिमेय संख्या हो सकती है, लेकिन हमारे पास छः बोला तो छः ही निकालें, जितना आप निकाल सकते हैं अपरिमित रूप से अनेक निकाल सकते हैं। क्लियर? अब देखते हैं थोड़ी सी आगे आगे अगर आप, आप यहाँ देखो तो अब यहाँ पे हमारे ख़त्म होता है ये पार्ट्स। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इंट्रोडक्शन जो हम लोग बात किए, तो आपको ये पसंद आया होगा वीडियो। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, इससे क्या होगा हमारा मोटिवेट मिलते हैं, मोटिवेशनल मिलता है, ता और हम प्रेरित होते हैं और अच्छे से अच्छे आपको कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। और ये जो वीडियो है इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा, जो class-9th वाले हैं, नाइन्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं जल्द ही साइंस भी स्टार्ट करने वाला हूँ और मैथ्स आपको ये कंटिन्यू मिलेगा। अगर एक आध दिन अगर एबसेंट हो जाते हैं तो उसके लिए सॉरी, क्योंकि कुछ रीज़न हो जाता है जिसकी वजह से नहीं अपलोड कर पाते हैं। क्लियर? और आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो कितने अच्छे लगे आपको, और सारे डिटेल्स को ज़रूर आप पढ़िएगा, क्योंकि ऑब्जेक्टिव हो गया, ऑब्जेक्टिव पता नहीं कहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, तो इसलिए पूरा डिटेल्स ज़रूर पढ़िएगा। और मैंने भी आपको डिटेल्स पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चलिए आज इतना ही, मिलते हैं हम आपको अगले पार्ट्स में। तब तक के लिए बाय, थैंक यू।